हाँ, तो Indian Geography अपने पार्ट फाइव के साथ में कंप्लीट, ठीक है ना। तो बहुत मज़ा आया होगा पढ़ के। चार सौ क्वेश्चन पहले पढ़ लिए, पचास क्वेश्चन अब मिल गए, तो साढ़े चार सौ क्वेश्चन आपने अगर तैयार कर लिए ईमानदारी से तो गारंटी है पेपर में एक भी क्वेश्चन अगर बाहर चला जाए तो कमेंट कर देना आके, ये गारंटी है, ध्यान रखना इस चीज़ का। एनसीईआरटी की जड़ खोद दी गई है, इसका फ़ायदा उठाना है आपको, ठीक है ना। तो Indian Geography का अपना ये लास्ट सेशन, और पहला क्वेश्चन तो आपको पता ही होता है कि इसके नीचे ही दबा होता है। ये लो भाई फर्स्ट क्वेश्चन अपना। तो फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अपन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है एक बार देखो। पहला क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले में कौन सी जनजाति निवास करती है? Which tribe live in Jhabua district of Madhya Pradesh? तो मीणा, भील या ग्रासिया। तो ध्यान रखना मध्य प्रदेश के झाबुआ में भील जनजाति है ना, वो निवास करती है। जल प्रदूषण के कारण क्या हो सकते हैं बताओ? औद्योगिक कचरे का नदी नालों में, झीलों में विसर्जन, बिल्कुल सही बात है। नगरों का वाहित मल वो भी उसी में जा रहा है। नगरीय वायु, बिल्कुल सारी की सारी बातें सही है। सिटी सेवेज, अर्बन सेवेज डिस्पोजल है, सबके सब इसमें आ जाते हैं। उर्वरक धरातलीय जल में किसकी मात्रा को बढ़ा देते हैं? उर्वरक धरातलीय जल में वो नाइट्रेट की मात्रा को बढ़ा देते हैं। इंग्लिश मीडियम वालों की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए वैसे। नाइट्रेट हो गया ये, ठीक है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और सल्फर, ठीक है। हेपेटाइटिस बीमारी का मुख्य कारण क्या है भाई? हेपेटाइटिस बीमारी बेसिकली होती है वाटर पोल्यूशन से, जल प्रदूषण जो है ना, हेपेटाइटिस बीमारी होती है। निम्नलिखित में से सर्वाधिक प्रदूषित नदी अगर पूछे आपसे, ब्रह्मपुत्र, सतलज, तो यमुना जो रिवर है वो सबसे प्रदूषित रिवर है। कौन सी गैस ओजोन परत को नुकसान पहुंचाती है? तो वो सीएफसी, बिल्कुल ओजोन लेयर को तो सीएफसी पहुंचाती है, क्लोरोफ्लोरो कार्बन, Short में कभी सीएफसी भी आ जाता है। वायु प्रदूषण का स्रोत क्या है बेसिकली? तो वायु प्रदूषण का स्रोत क्या है भाई? पेट्रोल और डीजल का दहन भी है, औद्योगिक उपक्रम भी है, ठोस कचरा निपटारा भी है, उपयुक्त सभी, यानी कि petrol and diesel industrial process और इंडस्ट्रियल प्रोसेस और सॉलिड वेस्ट डिस्पोजल। निम्नलिखित में से कौन सा रोग है वो जलजन्य रोग है, मतलब पानी से कौन सा होता है? तो डायरिया होता है क्या, अतिसार, अतिसार जो रोग है वो पानी जलजन्य है। गंगा नदी में कानपुर के निकट प्रदूषण का साधन क्या है? कानपुर के निकट तो बेसिकली लेदर इंडस्ट्री जो है, यानी कि जो गैंग नियर रिवर गैंग्स जो है वो source of pollution in the जो मेन मेन कारण है वो लेदर इंडस्ट्री है। वायु प्रदूषण मानव को किस प्रकार प्रभावित करता है? वायु प्रदूषण तो श्वसन तंत्र संबंधी विभिन्न बीमारियां हो जाती है वायु से, एयर से। तंत्रिका तंत्र जो हमारा नर्वस सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा बीमारियों से ग्रसित हो जाता है, और रक्त संचार तंत्र संबंधी विभिन्न बीमारियां हो जाती है। तो सारी बातें जो हैं वो बिल्कुल वायु से होती है। फिर है निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल जो है वो वर्षा का एक कारण है? तो आपके बेसिकली कौन सा अम्ल है भाई? अम्ल तो इसमें नाम आया नहीं है ना, तो कौन सा अम्ल वर्षा का कारण है? कौन सा अम्ल नहीं, कौन सा, अच्छा मैंने क्वेश्चन अलग पढ़ लिया। निम्नलिखित में कौन सा अम्ल वर्षा का एक कारण है, कौन सा एसिड रेन का एक कारण है? तो जल प्रदूषण, भूमि प्रदूषण, शोर प्रदूषण या वायु प्रदूषण। ध्यान रखना कि जो एयर पोल्यूशन होगा, एयर पोल्यूशन से क्या होगा, एटमॉस्फेयर एटमॉस्फेयर में बहुत ज़्यादा गैसों का और ये गंदगी पूरी जम जाएगी। तभी कहता है ना जब पहली पहली बारिश होती है वो हंड्रेड परसेंट एसिड रेन, अगर मतलब काफ़ी दिनों से जब होती है तो एसिड रेन होती है। तभी कहते हैं कि पहली बारिश में नहाना भी नहीं चाहिए और पहली बारिश का पानी को इकट्ठा भी नहीं करना चाहिए, अगर पीने के लिए जैसे यूज करते हैं। ग्रामीण परिवेश में तो खैर फिर भी एटमॉस्फेयर साफ रहता है, लेकिन फिर भी आजकल वहाँ पर भी डिस्टर्बेंस हो गया। तो फर्स्ट रेन जो होती है वो एसिड रेन होती है, क्योंकि उस टाइम एनवायरनमेंट एकदम धुलता है। एक अच्छी खासी बारिश हो जाए फिर सेकंड रेन जो है वो ठीक होती है। ये भी अपन को ध्यान रखना। वायु प्रदूषण है ना वो मेन एसिड रेन का कारण है। ध्वनि के स्तर को मापने की इकाई डेसिबल, बिल्कुल सही बात है। क्या होती है? डेसिबल जो है वो हमारे साउंड मेजरमेंट या नॉइज लेवल को मेजर करती है। अब झाबुआ जिला अभी मैंने पीछे पढ़ा था ना, एमपी के अंदर पड़ता ही है। फिर धरावी गंदी बस्ती, धरावी स्लम बोल दो चाहे बस्ती बोल दो एक ही बात है। तो महाराष्ट्र के अंदर है धरावी बस्ती, जिसकी अपन ने पूरी कहानी भी सुनी थी, है ना, वहां के लोग कैसे जीते हैं कैसे मरते हैं वो पूरी कहानी पढ़ी थी अपन। प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक उत्तरदायी है, यानी कि जो push and pull factor basically migration के लिए जो है ना, प्रवास के लिए एक जगह दूसरी जगह जाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। सर्वाधिक जल प्रदूषक उद्योग जो है वो कौन सा? चमड़ा, लुगदी, कागज, वस्त्र और रसायन, यानी कि leather, pulp, paper, fabric, chemical industry total के टोटल जो है वो हमारे पोल्यूटिंग इंडस्ट्रीज के हैं। डेसिबल में किसका प्रदूषण मापन किया जाता है? अभी पढ़ने पड़ा, साउंड नॉइज पोल्यूशन का, ध्वनि प्रदूषण का, ठीक है ना। फिर ये पेटलावाड विकास खंड मध्य प्रदेश के किस जिले में पड़ता है भाई? देखो बताओ, मतलब हर चीज खोद दी गई है। तो मध्य प्रदेश का झाबुआ जिला है ना, वहीं पर ये पड़ता है। उन्नीसवां, तलचेर क्या है? तलचेर, व्हाट इज तलचेर? एक कीटनाशक पदार्थ है क्या ये, या ये उड़ीसा का तटीय क्षेत्र है? ध्यान रखना ये जो है तलचर एक उड़ीसा का कोस्टल रीजन है, ठीक है ना, एक तटीय क्षेत्र है। बीसवां, प्राकृतिक कारकों के कारण व्यर्थ हुई भूमि कौन कौन सी है? प्राकृतिक खड्ड, मरुस्थलीय, तो ये बड़ा क्वेश्चन तैयार हो गया आपका, मरुस्थलीय, तटीय, रेतीली भूमि, बंजर चट्टानी क्षेत्र, तीव्र ढाल वाली भूमि और हिमानी क्षेत्र। ये पूरे के पूरे, यानी गलीड बोल दो, गलीड लैंड, डस्टेड डेस्ट्रिक और coastal sands, barren rocky area, steep sloping land और ग्लेशियल एरिया, ये सारे के सारे इसमें आ जाते हैं। ध्वनि प्रदूषण के कारण उत्पन्न होने वाले रोग कौन कौन से हैं? तो बहरापन है, तनाव है, एकाग्रता में कमी है, है ना, ये सारे ध्वनि प्रदूषण से ही है, ये सारे नॉइज पोल्यूशन की वजह से ही हो रहे हैं। जल प्रदूषण के लिए उत्तरदायी सांस्कृतिक स्रोतों के नाम बताओ। तीर्थ यात्राएं, धार्मिक मेले, पर्यटन, उपयुक्त सभी, ये जो है ये सांस्कृतिक स्रोत है, जल प्रदूषण के लिए रिस्पॉन्सिबल भी है हालांकि, है ना, क्योंकि ये सब करते हैं तो लोग इकट्ठे होते हैं, वहाँ पर थोड़ी बहुत गंदगी वगैरह तो फैलती है, जल प्रदूषण तो खैर होता ही है क्योंकि, लेकिन यही है कि कुछ हमारी आस्थाएं हैं, मान्यताएं हैं। जल प्रदूषण के कारण उत्पन्न होने वाला रोग जो है हेपेटाइटिस भी है, आंतों में कृमि भी है, डायरिया भी हो जाता है, बिल्कुल दस्त डायरिया, बिल्कुल पूरे के पूरे रोग जो है वो वाटर पोल्यूशन की वजह से होते हैं। गर्मियों के पश्चात पहली बरसात में जो है किसके स्तर ज़्यादा होता था, मैंने कहा ना भी आपको पीएच लेवल जो है, पीएच लेवल जो है ना वो हाई होता है। देखो पीएच स्केल की मैं अगर बात करूं तो पीएच स्केल में बेसिकली क्या सिस्टम है कि बीच में अगर जैसे स्केल है जीरो है, इधर आप मान सकते हो वन, इधर मान सकते हो सेवन, ठीक है ना। एक से सात तक का पीएच स्केल बेसिकली होता है, एक से फोर्टीन का, सॉरी एक से फोर्टीन का होता है भाई, चौदह। यहाँ बीच में जो है ये सात है, सात तक तो सात पर तो होता है न्यूट्रल, यानी कि यहाँ ना तो आपके हैं एसिड और ना ही है बेस, यानी ना तो अम्ल है ना क्षार है, वो है न्यूट्रल, जिसको अपन बोलते हैं उदासीन। अगर पीएच स्केल का मान या पीएच का मान सात है, उदासीन है, लेकिन इससे अगर कम है तो वो पूरी चीज होती है अम्लीय, मतलब सात से कम अगर पीएच आती है तो वो एसिडिक है, और सात से ऊपर जब आती है तो वो आपके क्षारीय हैं, यानी कि बेसिक है। इस चीज़ को अपन को याद रखना है, अपने बहुत काम आती है साइंस में भी, इसको अपन पढ़ते थे तो ये पीएच स्केल वाली बातें ध्यान रखना। धरातीय जल, धरातलीय जल में उर्वरक किस तत्व की मात्रा को बढ़ा देते हैं? तो जो fertiliser increase the the amount of water element, वो बढ़ा देते हैं नाइट्रेट। अभी अपने पीछे भी लिया था क्वेश्चन, नाइट्रेट की मात्रा को बढ़ा देते। गंदी बस्तियों के कारण उत्पन्न होने वाली समस्याओं में कौन शामिल है? यानी जो स्लम्स है उनमें कौन सामाजिक बुराइयां भी होती है, गंदगी और गंदगी की समस्या तो कह रहे हैं, आधारभूत सुविधाओं का अभाव भी होता है, सारी बातें ही है, कॉमन सेंस आप आराम से कर सकते हो। बिहार तथा यूपी राज्यों में गंगा नदी के प्रदूषित भाग कौन कौन से हैं? कानपुर से वाराणसी वाला पोर्शन गंगा का ही वो बहुत ज़्यादा प्रभावित है, मतलब गंदा है, और वाराणसी से पटना, बिल्कुल दोनों के दोनों जो है ना ये गंगा रिवर के पोल्यूटेड पोर्शन है। ध्वनि प्रदूषण का स्रोत क्या है भाई? ध्वनि प्रदूषण का मतलब कि नॉइज पोल्यूशन का, तो परिवहन के साधन है बिल्कुल, लाउड स्पीकर है बिल्कुल, इंडस्ट्री का उद्योगों का शोर बिल्कुल, सारे ही है, मीन्स ट्रांसपोर्ट है, लाउड स्पीकर है, नॉइज ऑफ इंडस्ट्री है, सारे ही है। किस नदी की सफाई है? तो नमामि गंगे, वेरी इंपॉर्टेंट है, ये कार्यक्रम चलाया गया। तो ये है भाई गंगा रिवर अगर साफ हो जाए तो क्या ही कहना, ठीक है ना, उसके लिए प्रोग्राम चलाया गया है। ध्वनि प्रदूषण, ऊर्जा, स्थान, प्रवास या प्रकृति, विशिष्ट होता है, तो ध्वनि प्रदूषण स्थान विशेष होता है, लोकेशन, क्योंकि हर जगह जरूरी नहीं होता, डिपेंड करता है कहाँ पर क्या अलग अलग जगह होता है। कहीं पर डीजे ज़्यादा बज रहे होते हैं तो कहीं पर इंडस्ट्रियों का है, कहीं पर किसी का है, कहीं पर व्हीकल का है। सर्वाधिक जल प्रदूषण फैलाने वाले उद्योगों में शामिल कौन से हैं? चमड़ा उद्योग, लुगदी सारे ही हैं, ठीक है ना। ये क्वेश्चन मैं पहले भी ले चुके। बत्तीसवां देखो, वायु प्रदूषण के लिए जिम्मेदार कारक अपन अगर देखें तो कार्बन मोनोऑक्साइड भी है, सीसा एस्बेस्टस भी है और CO2 carbon dioxide भी है। ये सारी फैक्ट्रियों से भी निकलते हैं, तो सारे के सारे जो है वायु प्रदूषण है के कारण है। भारत की सर्वाधिक प्रदूषित नदी अगर आपसे पूछे, यानी सबसे पोल्यूटेड रिवर पूछे तो गंगा और यमुना दोनों है सर्वाधिक पोल्यूटेड है, ठीक है ना। सी इज करेक्ट आंसर. प्रदूषण का प्रकार है भूमि प्रदूषण है, ध्वनि प्रदूषण है, जल प्रदूषण है, चारों ही प्रदूषण सही है। लैंड, नॉइज और वाटर बिल्कुल प्रदूषण हो सकते हैं। पैंतीसवां, रासायनिक उर्वरकों के अधिक प्रयोग के क्या नेगेटिव इफेक्ट है, क्या दुष्परिणाम है? तो इनके अत्यधिक प्रयोग से भूमि में सूक्ष्म जीव नष्ट हो जाते हैं, बिल्कुल जो नीचे केचुए भी होते हैं, किसानों के मित्र, वो भी नष्ट हो जाते हैं, और भी खूब सारे सूक्ष्म जीव होते हैं जो जमीन को पोला करते हैं, वो भी नष्ट हो जाते हैं। और जिससे भूमि की पुनः उर्वरक प्राप्त करने की प्राकृतिक प्रक्रिया अवरुद्ध हो जाती है, क्योंकि ऊपर एक वाइट लेयर जम जाती है, टाइट टाइट पट्टी बन जाती है, तो नीचे फिर वापस खाद वगैरह डालते हैं, वो खाद पहुंच नहीं पाती है, तो वापस से उर्वरक क्षमता भी उसकी जो है कम हो जाती है। बिल्कुल दोनों बातें सही है। ग्रामीण क्षेत्रों में शहर क्षेत्रों की ओर पलायन का मुख्य कारण क्या है? उच्च शिक्षा के लिए लोग आते हैं, हायर एजुकेशन, पॉवर्टी, निर्धनता भी काफी कारण है। आधारभूत सुविधाएं भी, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज बहुत ज़्यादा है हमारे यहाँ पर सिटीज़ में, तो ये सब कारण है लोग गाँव से शहरों में आते हैं। भारत में अत्यधिक जल सिंचाई के कारण भारत के किस भाग में मृदा का लवणीयकरण जो ज़्यादा हो गया है, तो हमारे नर्दन जहाँ पर सिंचाई इरिगेशन ज़्यादा होता है, उत्तरी भाग जो है वहाँ पर ज़्यादा है। और धारावी कच्ची बस्ती जो है, यानी कि जो धारावी स्लम है या धारावी जो बस्ती है, वो निम्न में से क्या सामान बनाते हैं वो लोग? वो सेरेमिक्स, आभूषण सेट और लकड़ी का फर्नीचर, ये बेसिकली उनका काम है। बिल्कुल उपयोग सभी है ना, उपयोग सभी बनाते हैं भाई ये धारावी बस्ती के लोग, कच्ची बस्ती, लेकिन उनको भूंगड़ू की रेट मिलती है, इसलिए वो गरीब गरीब ये लोग आते हैं, इलेक्शन वाले भी आते हैं, उनके वोट भी पड़ते हैं, लेकिन धारावी बस्ती की बहुत बुरी हालत है, जो मैंने चैप्टर बहुत शानदार आपको पढ़ाई है। नगरों के ऊपर कुहरा को डैश धूम्र कुहरा भी कहते हैं, तो ध्यान रखना अर्बन, सही है क्या, शहरी धूम्र कुहरा भी कहा जाता है, ठीक है ना। चालीसवां, भू प्रदूषण का कारण है भाई, लैंड पोल्यूशन का मुख्यतः कारण क्या है? पीड़कनाशी उर्वरक का छिड़काव करना, जमीन बिल्कुल डिस्टर्ब होगी उससे, अनुप अनुपचारित औद्योगिक अवशिष्ट का निपटारा और अनुचित मानव क्रियाकलाप, अपन एक्टिविटी बहुत ज़्यादा करते हैं, वो भी सब कुछ कारण इसके हो जाते हैं। इकतालीस देखो, अम्लीय वर्षा का मुख्य कारण कौन सा नहीं है? कारखानों से निकलने वाली गंधक है, उद्योगों से निकलने वाली गंधक है, लेकिन समुद्र का पानी का भाई क्या लेना देना, ठीक है ना, ये ध्यान रखें। बयालीसवां, धारावी बस्ती में केवल एक मुख्य सड़क गुजरती है, इसे किस गलत नाम से, मतलब इसका मतलब ये है कि तीन नाम सही है और एक गलत है, तो ध्यान रखना है। Only one main road passes through, जो धारावी बस्ती से एक ही रोड निकलती है उसके नाइन्टी फुट रोड कहते हैं उसको, एक तो एक सौ फुट भी रोड कहते हैं ना, कहते हैं क्या, या बा, बाग फुट रोड भी कहते हैं, लेकिन ध्यान रखना सौ फुट रोड कहते हैं, बाग फुट रोड कहते हैं, लेकिन नाइन्टी फुट रोड नहीं कहते, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है ना। बाकी दोनों सही है, इसको तो खैर डी ऑप्शन पर तो जाना ही नहीं है, वो उपयुक्त सभी था, उपयोग सभी लिख दिया गया, कोई बात नहीं है ना, टाइपिंग एरर है। फोर्टी थ्री, चेन्नई पत्तन का निर्माण कब किया गया? मतलब जो चेन्नई पोर्ट है वो कब बना? चेन्नई पोर्ट बना था भाई 1859 में, ठीक है ना। 44 देखो, कोलकाता पतन किस नदी पर अवस्थित है? On which river is Kolkata port? वह हुगली पर है ना, हुगली रिवर पर है, ठीक है ना। 45, निम्न में से किस बंदरगाह में चौवन गोदियां और देश का विशालतम टर्मिनल स्थित है? Which of the following port has 54 berths and largest terminal of, तो है मुंबई, सबसे बड़ा है वैसे भी, ठीक है। 46, भारत में खाद्यान्न आयात कम होने का क्या कारण है भाई? मतलब बेसिकली जो हमारे डिक्रीजिंग फूड ग्रेन क्या इंपोर्ट ऑफ इंडिया, क्या कारण है? जनसंख्या में कमी हो रही है क्या, या आयात कर में वृद्धि हो रही है, या हरित क्रांति की सफलता, या फिर जन्म दर में कमी? तो सीधी सी बात है, हम पहले अनाज खरीदा करते थे, ठीक, आयात करते थे, अब आयात में कमी क्यों हो गई? कमी ये हुई कि अब हमारी हरित क्रांति में सफलता मिल गई और बहुत ज़्यादा धान हमारे यहाँ पैदा हो जाता है, तो हम आयात क्यों करें, हम निर्यात करने लग गए, हम तो बेचते हैं माल, गेहूं वगैरह, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। विशाखापट्टनम बंदरगाह की मुख्य विशेषता बताओ, यानी जो विशाखापट्टनम पोर्ट है उसके मेन फीचर क्या है? ये आंध्र प्रदेश में स्थित एक भू आबद्ध पतन है, इसे ठोस चट्टान एवं बालू को काटकर एक नहर के द्वारा समुद्र से जोड़ा गया है। बिल्कुल सी इज करेक्ट आंसर, दोनों बातें सही हैं। ज्वारीय पतन किस नदी पर है भाई? यानी कि जो टाइडल पोर्ट लोकेटेड है वो कौन सी रिवर पर है? वो भी है आपका हुगली, ठीक है, हुगली पर है। 49 देखो, कोरोमंडल तट कौन सा बंदरगाह, यानी जो कोरोमंडल कोस्ट है वो किस रिवर पर है, क्या कौन सा बंदरगाह है? वो विशाखापट्टनम को कहते हैं ना, तो विशाखापट्टनम कोरोमंडल है। अब लो भाई 50, अर्धशतक पूरा, जवाहरलाल नेहरू पतन भारत का विशालतम कौन सा कंटेनर पतन है? कंटेनर, ठीक है ना, कंटेनर पोर्ट ऑफ इंडिया है। और ये अपना इक्यावनवा क्वेश्चन है कि विभाजन के समय कौन से महत्वपूर्ण पतन भारत से अलग हो गए? कराची, विशाखापट्टनम, चिटगांव। तो ध्यान रखें विशाखापट्टनम तो अभी भी है हमारे पास में, लेकिन कराची और चिटगांव ए एंड सी दोनों इज करेक्ट आंसर है आपका, इस बात का ध्यान रखना है। ये चले गए, बाकी विशाखापट्टनम हमारे पास में है। और अब लास्ट क्वेश्चन है, लेग्यून झील के मुहाने पर स्थित एक प्राकृतिक बंदरगाह है। Is there a natural port of the north of the lagoon lake, तो वो है अपना कोची। ठीक है भाई, तो लगभग साढ़े चार सौ क्वेश्चन आपने Indian Geography में अगर तैयार कर लिए तो मज़ा आ जाएगा आपको हंड्रेड परसेंट। टोटल अपने पार्ट बने हैं इस समेत पाँच। और वर्ल्ड ज्योग्राफी या ह्यूमन डेवलपमेंट के भी शायद चार पार्ट है ना, तो चार पार्ट में उसको भी कंप्लीट कर दें, तीन में ही कंप्लीट कर देंगे उसको, तीन में, उसके ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि उसके जो डेवलपमेंट वाला एक चैप्टर है वो तो अपने इसमें ही जोड़ लिया एक साथ ही विकास वाला, तो फिर उसको बार बार नहीं पढ़ना, क्योंकि मैंने आपको पहले ही कहा था दोनों चैप्टर एक साथ है। तो अस्सी क्वेश्चन के समथिंग दोनों क्वेश्चन बने थे, वो इसमें जोड़ लिए तो थोड़े कम पड़ गए, तो वो तीन पार्ट उसके आएंगे ज़बरदस्त, वो भी आपको आज ही मिल जाएंगे या सुबह तक मिल जाएंगे, उसको भी ढंग से देख लेना। फिर अपन बड़े क्वेश्चन लेके चलेंगे, आराम से तैयारी करो, शानदार डेली पढ़ो, बहुत गजब की तैयारी आपकी हो जाएगी। ठीक है, ओके।